Hello friends, welcome to my channel all about jobs में। फ्रेंड्स, NLC India Limited की तरफ से एक बहुत ही अच्छे रिक्रूटमेंट के लिए नोटिफिकेशन निकल के आया है, जिसमें डिप्लोमा बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 550 है। फ्रेशर्स इसके लिए कम्प्लीटली एलिजिबल है। कोई भी एप्लीकेशन फी नहीं रखा गया है, कोई भी एग्जामिनेशन नहीं रखा गया है, डायरेक्ट सिलेक्शन होगा। इसमें आपको सैलरी 15,028 पर मंथ मिल जाएगी। मैं इस वीडियो में डिटेल्स नोटिफिकेशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूँ कि कौन सी पोस्ट निकल के आया है, उसके बाद एलिजिबिलिटी क्या रखा गया है, selection procedure and application procedure क्या होने वाली है। तो हर एक चीज़ एक एक करके डिटेल्स में डिस्कस करूंगा और लास्ट में वेबसाइट में जाके दिखाऊंगा इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आप लोगों को हर एक इन्फॉर्मेशन अच्छे समझ में आ जाए। तो नेक्स्ट चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आप लोग देख पा रहे हो कि NLC India Limited की तरफ से आया है। तो फ्रेंड्स, नोटिफिकेशन स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो स्टार्ट करते हैं डिटेल्स नोटिफिकेशन की। तो फ्रेंड्स, यहीं पे ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए वैकेंसी निकल के आया है। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, केरला, कर्नाटका, पौंडीचेरी और लक्षद्वीप में से बिलोंग करते हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो। अगर आप लोग दूसरे स्टेट में से बिलोंग करते हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग आपके बी बी टेक और डिप्लोमा 2019, 20 और 21 पे पास आउट किए हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो। जो लोग 2019 से पहले डिप्लोमा और बी बी टेक पास आउट किया है वो लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं है, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। नेक्स्ट फ्रेंड्स, इसमें आपका अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन 1 ईयर तक रहेगी। बात कर लेते हैं डिटेल्स पोस्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट है ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए, जिसमें फर्स्ट है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 70 है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है। नेक्स्ट है इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है। नेक्स्ट है सिविल वालों के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 35 है। नेक्स्ट है मैकेनिकल वालों के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 75 है। नेक्स्ट है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 20 है। नेक्स्ट है केमिकल इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है। और लास्ट है माइनिंग वालों के लिए, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 20 है। टोटल कुल मिला के ग्रेजुएट अप्रेंटिस वालों के लिए 250 नंबर ऑफ वैकेंसी निकल के आया है। इसमें आपको स्टाइपेंड 15,028 पर मंथ मिल जाएगी और इसमें आपका अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन 1 ईयर तक रहेगी। नेक्स्ट है टेक्नीशियन यानी कि डिप्लोमा अप्रेंटिस के लिए, जिसमें फर्स्ट है इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के लिए, जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 85 है। नेक्स्ट है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है। नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 10 है। नेक्स्ट है सिविल वालों के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 35 है। नेक्स्ट है मैकेनिकल वालों के लिए जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 90 है। नेक्स्ट है कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 25 है। नेक्स्ट है माइनिंग इंजीनियरिंग के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 30 है और नेक्स्ट है फार्मेसी वालों के लिए जिसमें टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 15 है। कुल मिला के टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी 30 निकल के आया है। इसमें आपको स्टाइपेंड 12,524 पर मंथ मिल जाएगी और इसमें आपका अप्रेंटिसशिप का ड्यूरेशन वन ईयर तक रहेगी। बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग ग्रेजुएट अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करते हो तो उस केस में एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में अगर आप लोग electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering, instrumentation, civil, mechanical, computer science, chemical and mining engineering में से चार साल का बी टेक करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप लोग टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो उस केस में अगर आप लोग electrical and electronics engineering, electronics and communication engineering, instrumentation, civil, mechanical, computer science and engineering, mining और फार्मेसी में से तीन साल का डिप्लोमा करके रखे हो तो इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग इसके पहले कोई भी अप्रेंटिसशिप वगैरह करके रखे हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। उसके साथ अगर आपके पास मिनिमम एक साल का एक्सपीरियंस है या तो एक साल से ज़्यादा एक्सपीरियंस है तो भी आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। उसके अलावा फ्रेंड्स अगर आप लोग आपके बी बी टेक और डिप्लोमा पे फाइनल ईयर पे हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। नेक्स्ट फ्रेंड्स इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग आंध्र प्रदेश, केरला, कर्नाटक, तमिलनाडु, पौंडीचेरी और लक्षद्वीप में से बिलोंग करते हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो। अगर आप लोग दूसरे स्टेट में से बिलोंग करते हो तो आप लोग इसके लिए एलिजिबल नहीं हो, इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हो। और उसके साथ अगर आप लोग आपके डिप्लोमा और बी बी टेक 2019, 20 और 21 पे पास आउट किए हो तो ही आप लोग इसके लिए एलिजिबल हो, इसमें अप्लाई कर सकते हो। बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो फ्रेंड्स एज लिमिट यहीं पे 18 ईयर्स से लेकर 24 ईयर्स तक रखा गया है। उसके अलावा अगर आप लोग S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट हो तो उन लोगों को as per government norms relaxation मिल जाएगी। जैसे एस सी, एस टी कैंडिडेट के लिए पाँच साल का, ओबीसी कैंडिडेट के लिए तीन साल का और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए टेन ईयर्स का रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगी। बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स सिलेक्शन प्रोसीड्योर में आपके क्वालिफिकेशन यानी कि आपका डिप्लोमा और बी टेक में जितना भी परसेंटेज ऑफ मार्क्स है उसके बेसिस पे आपको शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। अगर आप लोग उसमें शॉर्टलिस्ट होते हो तो उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट होने के बाद आपका सिलेक्शन यहीं पे हो जाएगी। बात कर लेते हैं एप्लीकेशन प्रोसीड्योर के बारे में। तो फ्रेंड्स एप्लीकेशन प्रोसीड्योर यहीं पे ऑनलाइन रखा गया है। इसमें अप्लाई करने से पहले फर्स्ट आपको M H R D NATS portal पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना होगा और रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसी वेबसाइट में जाके आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके सबमिट करना होगा। इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल स्टार्ट होगा फर्स्ट फरवरी 2022 से और इसमें अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट रखा गया है टेंथ फरवरी 2022। और एप्लीकेशन फॉर्म ऑनलाइन सबमिट करने के बाद आपको उसको प्रिंट आउट करना है और प्रिंट आउट करने के बाद उसके साथ आपका जो टोटल एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस का मार्कशीट्स और सर्टिफिकेट से उसका सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी।
उसके अलावा अगर आप लोग S C S T OBC candidate हो तो उन लोगों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी, उसके अलावा ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए इनकम सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और उसके साथ आपका ट्रांसफर सर्टिफिकेट का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपी और उसके साथ आपका arrival of percentage of marks इसका कॉपी, ये सब डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपको उस एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच करके एक एनवेलप बनानी पड़ेगी और जिसके ऊपर आपको मेंशन करना होगा application for the post of आप कौन से अप्रेंटिसशिप के लिए अप्लाई करना चाहते हो उसका नेम। ये मेंशन करने के बाद आपको उस एनवेलप को इसका जो ऑफिशियल एड्रेस यहीं पे मेंशन किया हुआ है इसी एड्रेस पे आपको 15 फरवरी 2022 से पहले स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू पे सेंड करना होगा। बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए शॉर्टलिस्ट होते हो तो उस केस में आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए डेट रखा गया है फर्स्ट मार्च 2022 से लेके फिफ्थ मार्च 2022। अगर आप लोग फाइनली सिलेक्ट हो जाते हो तो फाइनल सिलेक्टेड कैंडिडेट्स का लिस्ट निकलवा जाएगा ट्वेल्थ मार्च 2022 पे और ज्वाइनिंग के लिए डेट रखा गया है ट्वेंटी फर्स्ट मार्च 2022। तो फ्रेंड्स यही इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को परसेंटेज ऑफ मार्क्स का फॉर्म दिखाया था। तो फ्रेंड्स ये है इसका परसेंटेज ऑफ मार्क्स का फॉर्म जिसको आपको फिल करना होगा, जिसमें फर्स्ट आपको आपका परसेंटेज ऑफ मार्क्स यहीं पे फिल करना होगा। अगर आपके यूनिवर्सिटी में सीजीपीए ग्रेडिंग सिस्टम है तो उस केस में आपको सीजीपीए को परसेंटेज में कन्वर्ट करना होगा और उसके साथ आपको हर एक सेमेस्टर का जो मार्क्स है उसको आपको यहीं पे फिल करना होगा। और ये सब इन्फॉर्मेशन आपको अच्छे से फिल करने के बाद इसके साथ जो डॉक्यूमेंट्स मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ उस डॉक्यूमेंट्स का सेल्फ अटेस्टेड फोटोकॉपीज अटैच करके एक एनवेलप बना के इसका जो ऑफिशियल एड्रेस है उसी एड्रेस पे 15 फरवरी 2022 से पहले स्पीड पोस्ट या तो रजिस्टर्ड पोस्ट के थ्रू पे सेंड करना होगा। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन। नेक्स्ट मैं आप लोगों को दिखाया था इसमें ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। तो फ्रेंड्स अप्लाई करने के लिए आपको इसी लिंक पर आना होगा। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है। जब इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल स्टार्ट होगा तो उस टाइम आपको नीचे में Apply Online ऑप्शन देखने को मिलेगा, जिसमें आपको क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगी और आप लोग वहां से आपका एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये है इसका डिटेल्स नोटिफिकेशन और फॉर्म फिलअप का डिटेल्स में इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन और एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दूंगा, आप लोग वहां से चेकआउट कर सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किए हो तो जरूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि मैं जो भी वीडियोस बना के यूट्यूब में अपलोड करता हूँ उसका लिंक वगैरह मैं वहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आप लोग कोई भी नोटिफिकेशन यहीं पे मिस कर देते हो तो आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से चेकआउट कर सकते हो। उसके अलावा जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी न्यूज़ है तो इन्फॉर्मेशन आती है तो मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ और आगे भी शेयर करता रहूँगा। और उसके साथ एग्जाम का सिलेबस और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स मैं टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर देता हूँ। तो अभी कभी हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाए, आप लोगों को भी फायदा मिलेगा। और टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी और अप्लाई करने का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से मिल जाएगी। आप लोगों में से कौन कौन इसके लिए अप्लाई कर रहे हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। और अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि आपको आने वाले सारी अपडेट मिल सके।
और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि हमें मोटिवेशन मिले ऐसे अच्छे अच्छे नोटिफिकेशन आप लोग के लिए लेके आने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जॉब नोटिफिकेशन के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।